इंदौर शहर की सरको फुटपार्ट पर रहने वाले निराशित मनुरोगियों को आसरा जल्द ही मिलने वाला है मनुर चिकित साले इंदौर इनके लिए विश्रत तिकारी होजना पर काम कर रहा है इंदौर की बाड़ गंगा इस्तित मारचिकित साले में 2 अक्टूबर को एक नई पहर होगी डौक्टर राम गुलान रासान के अनुसार इस्पतार के मनुरोगियों का बहतर इलाज हो रहा है और साथ ही डौक्टर रासान का कहना है कि 2 अक्टूबर को महत्मा गांधी की 150 भी चैनती है इस मौके पर सड़को पर घुमने वाले मांसिक रोगियों के लिए नई पहर शुरू कर रहे हैं इसके लिए अस्पतार में कोई भी टोल्फी नंबर पर कॉल करके जानकरे दे सकता है कि इस अस्थान पर कोई मनुरोगी लावारी 16-16 पर पड़ा है इसके बाद अस्पतार प्रवंदन उस मनुरोगी को अस्थान से अस्थान से अस्पतार लाएंगे और इसका विशेश्चा की डॉक्टर पूरी तरह से निश्णल किलाश करेंगी इसके लिए स्वेम से भी संस्था आजार हंद भी महतिबूर पूमी का निभाई की इसमें फुलर समाजिक नियाए और प्रशासन को भी साथ में रखकर मूर्थ रूप दिया जाएगा जैसा कि पूरे भारतवर्स में आकड़े हैं करीब आठ लात लोग जो मनोरोगी हैं वो सडकों पर हैं जिनका इलाज नहीं होता है और सहर में इदर उदर घोमते रहते हैं ऐसे बेखती उनका स्वयम को ध्यान नहीं रहता है क्या वो मनोरोगी हैं क्या वो उनको इलाज किया आप सकता है कई सारे जो ऐसे मनोरोगी ठंड में ये दोंको प्रापर केर नहीं मिलती तो ठंड समर जाते हैं गर्मी में गर्मी समर जाते हैं बहुत सारे लोग ऐसा भी होता है कि सोसल सोसाइटी के कुछ ऐसे जो असमाजिक तत्व हैं उनके टार्चर से रेप के विक्टिम होते हैं और लोगवाट मजा के भी पात्र होते हैं अता इन मनोरोगियों को जहां भी हैं उनको केर करने के अब सकता है बात यह है कि समाज उनको मानो ही नहीं समझता है वो सोचता अगल है और उनको कुछ भी नहीं समझता है कि पिछले जन्म कर्म किये हैं गलत काम किये हैं इसलिए ऐसा करना है जबकि वो एक मनोरोगी है और तो को यदि इलाज दिया जाए तो इलाज के बाद में वे एक सामानी जिन्दगी बिता सकते हैं हम और आप जैसे नामल बेक्ती हो सकते हैं इसी पर पेश में मानसीची के सलह इन दौर द्वारा हम लोगों ने मिल करके एक वीड़ा उठाया है कि जो भी मनुरोगी स्ट्रीट पर हैं सड़प घूनते रहते हैं उनको कोई करने करता है वहाँ पमच करके उन्हें इलाज की सुधाएं परदान करें और उनको लीगर करवाही के साथ ही हमारे चीकिसाले भारती कर उनका इलाज की सुधा परवाइड करें तर्व करने का ने दो अक्टूबर इसी साल प्र 25 वर्स है तो कुछ युगदान हम कर सकें उनके चाहते वर्स पर कि बहुत बहुत हम लोगों को खुशी होगी है